अक्सर न्यूज़ में ये खबरें आती रहती हैं कि किसी झगड़े में गोली लगने की वजह से किसी की मौत हो गई। फिल्मों में भी आपने देखा होगा कि किसी इंसान को गोली लगते ही वो तुरंत ही नीचे गिर जाता है और अधिकतर गोली लगने वाले की मौत हो जाती है। असल ज़िंदगी में भी ऐसा ही होता है, गोली लगने के कुछ देर बाद ही शख्स मर जाता है। अब सवाल ये है कि आखिर गोली में ऐसा क्या होता है कि इंसान की तुरंत मौत हो जाती है? क्या गोली में कुछ ऐसा होता है जिससे शरीर में जाकर वो रिएक्ट करता है और इंसान तुरंत मर जाता है, या फिर किसी और चीज़ की वजह से इंसान मर जाता है? चलिए आज जानते हैं कि आखिर एक इंच की गोली में ऐसा क्या होता है कि वो इंसान की जान ले लेता है। आइए सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर गोली होती क्या है। फायरिंग में इस्तेमाल होने वाली गोली के मूल रूप से तीन पार्ट होते हैं। बंदूक की गोली को कार्टिज कहते हैं। कार्टिज के सबसे आगे वाले हिस्से को बुलेट कहते हैं। यही वो हिस्सा है जो बंदूक से निकलकर निशाने को भेदता है, यानी कि गोली। ये इंसान के शरीर में घुसकर उसे गंभीर चोट पहुंचाता है। कार्टिज के बीच वाले कार्टिज के बीच वाले भाग को केस या खोखा कहते हैं। यहाँ पर बारूद भरा होता है। सबसे आखिरी और पिछले वाले हिस्से को प्राइमर कंपाउंड कहा जाता है। यह फायरिंग के दौरान बारूद में विस्फोट करता है। जब फायरिंग की जाती है तो कार्टेज का जो खोखा होता है बंदूक से निकलकर गिर जाता है और बुलेट बंदूक से निशाने की ओर निकल जाती है। गोली कुछ हैवी मेटल्स जैसे लेड या कैल्शियम सिलिकेट आदि से बनी होती है। इन मेटल्स के दुष्प्रभाव के कारण इंसान की मौत हो जाती है। इसके अलावा जो गैस फ्यूम निकलती है वह भी इंसान के मौत का कारण बन जाती है। अनबर्न पाउडर की वजह से भी जान जा सकती है। साथ ही गोली में काफ़ी हीट होती है। शरीर में लगने पर वो बहुत गर्मी पैदा कर देती है, जिससे कि गोली लगने वाले इंसान की तुरंत मौत हो जाती है। गोली शरीर के अंदर काफ़ी नुकसान करती है, जिससे शरीर से खून बहने लगता है। ज़्यादा खून बहना भी मौत की वजह बनता है। कई बार तो गोली ऐसे हिस्से में लग जाती है जहां थोड़ा ज़्यादा खून निकले तो इंसान की मौत तुरंत हो जाती है। गोली लगने से शरीर में इन्फेक्शन हो जाता है, साथ ही ऑर्गन्स भी डैमेज हो जाते हैं। इस वजह से भी इंसान की मौत हो जाती है।